हेलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ एक और वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा मैं किस तरीके से हैंड फीड करवाता हूँ मेरे बेबी टर्टल को। और आप लोग देख सकते हैं अभी ये अपना कुछ शिकार पे लगे हुए हैं और कुछ जो कि हैंड फीडिंग लेनी शुरू कर दी है जिन्होंने, वो अब मेरे आसपास आने लग गए हैं, डरते नहीं हैं। ये देखिए दूसरा भी आ रहा है। तो अभी मैं इन्हें कैसे हैंड फीड कराता हूँ, ये इसके पैलेट्स रखे हैं मैंने यहाँ पे निकाल करके, और ये जो है बस ये देखिए बड़े बिल्कुल, तो इस तरीके से ये लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं इनों के फीड को लेकर के। तो मैं अभी इन्हें इस तरीके से फीड करवाने की आदत डलवा रहा हूँ जिससे कि इनकी भी आदत बनी रहे और इनको डर नहीं रहेगा, तो आगे भी ये अच्छा ही रहेगा इनके लिए। तो मैं मॉर्निंग और इवनिंग में इन्हें इस तरीके से खिलाता हूँ। तो जैसे ही ये पकड़े इन्हें छोड़ देता हूँ मैं, जिससे कि उन्हें ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और डर ना लगे, क्योंकि कई बार क्या होता है कि डर जाते हैं। ये देखो। और दोस्तों मैंने अभी कुछ के नाम रखे हैं, तो मैं वो नाम बताता हूँ आप लोगों को। इसका नाम मैंने डिटेक्टिव रखा है, ये डिटेक्टिव है, अभी चला गया लेकिन दिखाता हूँ मैं आप लोगों को बाद में। ये जो है ये है शैली। ये शैली नाम मैंने इसका इसलिए रखा है क्योंकि इसका शैल आप देखिए बाकी टर्टल से बहुत अलग है और सबसे ज़्यादा कुछ अलग ही तरीके का डिज़ाइन है इसमें। जो थ्री डी डिज़ाइन होते हैं कुछ उस टाइप का डिज़ाइन है इसके शेल में, तो मैं इसको शैली बोलता हूँ। ये देखिए कितने मजबूत पकड़ बना रही है। ये शैली भी फ्रैंक है लेकिन फिर भी डर लगता है उसे कभी कभी।
और ये जो है मेरा, इसको ये जो अंदर है ये टर्बो है। ये टर्बो इसलिए मैंने इसको नाम दिया है कि ये जो है हमेशा एक्टिव रहता है सबसे ज़्यादा और हर जगह पहुंचने के लिए सबसे पहले तैयार रहता है ये। ये देख सकते हो आप लोग। तो ये टर्बो है जिसको मैं अभी खिलाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जा रहा है आगे की तरफ। तो अभी मैंने तीन के नाम रखे हैं बस, शैली, ये कहाँ गया, ये शैली, टर्बो और डिटेक्टिव ये रहा। ये अभी छुप रहा है लेकिन ठीक रहता है वो भी काफ़ी। तो ये टर्बो जैसा मैंने आपको बताया, देखिए सबसे ज़्यादा साइज़ में भी ये बड़ा है लेकिन एक्टिव ज़्यादा रहता है और हमेशा रेडी रहता है वो। तो देखिए मुझे दो तीन दिन लगे, दो तीन दिन में ही इन्हों को इतनी प्रैक्टिस हो गई है कि अब ये मेरे से फीड लेते हैं। सभी तो नहीं लेते लेकिन फिर भी काफ़ी जो हैं आप देख सकते हो, सारे आपके सामने ही हैं। हालांकि अभी भी डरते हैं कभी कभी, लेकिन आ जाते हैं फीड लेने। ये देखिए शैली, हालांकि ये आठ मेरे पास हैं अभी और इन्हों को पहचानना काफ़ी मुश्किल हो जाता है कई बारी, लेकिन फिर भी ये टर्बो जो है, ये टर्बो है, इसके शेल का कलर ज़्यादा डार्क है, आप देख सकते हो बाकी के अकॉर्डिंग, और जो भी आसपास में है उनसे इसका कलर ज़्यादा डार्क है। और ये आ गया डिटेक्टिव। ये डिटेक्टिव कहने की एक रीज़न ये भी है क्योंकि ये फ़िल्टर मैंने जो लगा रखा है अभी, ये जो फ़िल्टर लगाया मैंने, ये एक बार मैंने इस कॉर्नर पे लगाया था और कॉर्नर पे लगाया था तो ये जो है उसके सारे चढ़ चढ़ के पूरा यहाँ तक आ चुका था जो इसका एंड है। और यहाँ पर आने के बाद ये इस फ़िल्टर के ऊपर बैठ गया और ऊपर बैठ के ये यहाँ से बाहर जाने का रास्ता देखने लगा। तो जैसे इसकी नज़र मुझ पर पड़ी है, यहाँ से सीधा कूद के अंदर चला गया। तो इसको मैं डिटेक्टिव कहता हूँ। इसका पैटर्न भी अलग है, इस वजह से मुझे इसका नाम पता चल जाता है इजीली। क्योंकि देखिए ये रेड ईयर स्लाइडर जो टर्टल हैं ये इन सभी का पैटर्न बिल्कुल अलग है, किसी का पैटर्न एक जैसा नहीं होता, सेम वैसे ही जैसे हमारे फिंगरप्रिंट होते हैं। तो जैसे फिंगरप्रिंट हमारे सेम नहीं होते वैसे ही इनका पैटर्न भी सेम नहीं होता।
आप लोग अगर ध्यान से देखें तो आपको पता चल जाएगा। देखिए अभी ये तीन सामने हैं, अभी इन दोनों को ही देख लो, इसमें जो नीचे की तरफ अब ये देखो, किसी का भी पैटर्न सेम नहीं है। तो पैटर्न सेम ना होने से भी इनको पहचाना जा सकता है, लेकिन डिफ़िकल्टी होती है काफ़ी। तो अभी इनों का फीडिंग टाइम है, तो इन सब का ध्यान अभी खाने पर है। और देखिए यहाँ पर मैंने ये मौली फिश के बच्चे भी छोड़े हुए हैं जो पंद्रह अगस्त को और सोलह अगस्त को हुए थे, तो वो बच्चे भी यहीं पर हैं और ये सब साथ में रहते हैं। अभी डिटेक्टिव यहाँ पर आ गया। देखिए जैसा मैंने बताया था ये डिटेक्टिव है, ये बस ढूंढता रहता है इधर उधर कुछ ना कुछ। तो ये इतना शांति से बैठता नहीं है, और जब बैठेगा तो फिर आराम से ही बैठता है ये, नहीं तो ज़्यादातर बैठना पसंद नहीं है इसे। और ये दो अभी अंदर बैठे हुए हैं, बाकी सारे अपने खाने पीने की खोज में लगे हुए हैं। और ये मौली के बच्चे आपको दिख रहे होंगे। तो देखिए अगर आप लोगों के पास भी बेबी टर्टल हैं तो आप लोग उन्हें इस तरीके से फीड कराएं, और फीड करवाने के साथ साथ अपनी बॉन्डिंग अच्छी बनाएं अपने टर्टल के साथ, क्योंकि देखिए एक बार बॉन्डिंग अच्छी हो जाएगी तो फिर कोई इशू नहीं होता, अगर बड़ा भी हो जाएगा तब भी डरेगा नहीं।
ये देखिए कुछ तो बहुत ही आराम से पकड़ लेते हैं, कुछ डरते हैं, लेकिन डरने के बाद भी आ जाते हैं फिर से। तो एक बार जैसे ही कोई टच करता है, मेरे पास जो ये स्टिक है इन्हों की फूड जो है, जैसे ही इन्हें पकड़ते हैं मैं फूड को छोड़ देता हूँ, जिससे कि इन्हें ज़्यादा खींचना नहीं पड़ता कुछ। ये रहा टर्बो, और ये शैली अपने फीडिंग में लगी हुई है या लगा हुआ है जो भी है। हालांकि अभी जेंडर तो कंफर्म नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल से ये फीमेल है। और जो डिटेक्टिव है ये नीचे की तरफ आप देख रहे हैं आगे, ये भी फीमेल है। तो देखिए नॉर्मली मैं इस एक जो स्टिक होती है उसे ब्रेक कर देता हूँ, दो टुकड़े करके पानी में डाल देता हूँ मैं, और ये फिर अपना खाते पीते रहते हैं। तो बस इस तरीके से मैं इन्हें फीड करवाता हूँ। जब फीड स्टार्ट करता हूँ मैं तो तब इन्हें अपने हाथों से खिलाता हूँ, और उसके बाद मैं इस तरीके से पानी में डाल देता हूँ, क्योंकि काफ़ी जैसा मैंने बताया कि कुछ टर्टल हैं जो बैठे हुए हैं पीछे, तो वो भी आके खा लेंगे फिर थोड़ी देर बाद। तो बस दोस्तों यही मुझे दिखाना था आप लोगों को कि किस तरीके से मैं फीड करवाता हूँ मेरे टर्टल को। और ये नाम एक बार फिर मैं आपको ज़रा जूम करके दिखा देता हूँ इन्हें। ये जो दिख रहा है अभी ये है टर्बो, शैली और ये डिटेक्टिव। तो इन तीन के नाम तो मैंने बता दिए, अभी बाकियों के नाम भी मैं लगा हुआ हूँ सेलेक्ट करने पर, तो आप लोग चाहें तो कमेंट करके मुझे नाम दे सकते हैं बाकियों के लिए भी। और बाकी तो वैसे मैंने कुछ नाम सेलेक्ट करे हुए हैं, तो उनके बिहेव के हिसाब से मैं उनके नाम देने वाला हूँ। तो बस दोस्तों यही सब था इस वीडियो में आप लोगों के लिए, और मैं उम्मीद करता हूँ ये जो भी मैंने बताया वीडियो में सब आपको अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को अगर आप लोग करना चाहें। तो फिर मिलते हैं बहुत जल्दी किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। See you again.